दोस्तों आज पंद्रह दिसंबर दो हज़ार अठारह हो चुका है और आज शनिवार के मुख्य समाचार breaking news हेडलाइन आपके लिए हाजिर है। तो चलिए सीधे चलते हैं आज की पहली खबर की तरफ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मोबाइल नंबर पोर्ट कराना होगा और आसान, ट्राई ने जारी किए नए नियम। जी हां, अब मोबाइल नंबर पोर्ट कराना आसान हो गया है। टेलीकॉम नियामक ट्राई ने लोगों को सुविधा के लिए पोर्टिंग के नियमों में बदलाव किए हैं। इस नियम के तहत अगर अब आप अपना नंबर पोर्ट करवाते हैं तो आपका नंबर आपके सर्कल में सिर्फ दो दिन में पोर्ट हो जाएगा और अगर आप किसी दूसरे सर्कल में पोर्ट करवाते हैं तो वो सिर्फ चार दिन के अंदर पोर्ट हो जाएगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के ओला उबर की तरह एम्बुलेंस भी कर सकेंगे बुक, सरकार कर रही है तैयारी, लोगों को होगी बड़ी सुविधा। जी हां, जिस तरह से अभी आप कोई टैक्सी बुक करते हैं ओला या उबर की, अब आने वाले समय में आप इसी तरह एम्बुलेंस भी बुक कर सकेंगे। शहरों में जो भी अस्पताल हैं सरकार उन सभी से बात कर रही है और बहुत जल्द इस योजना को लागू कर दिया जाएगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के नेपाल में नहीं चलेंगे भारत के दो सौ, पांच सौ और दो हजार रुपए के नोट। जी हां, भारत के पड़ोसी देश ने एक बड़ा फैसला लिया है जिससे इस फैसले ने सब लोगों को चौंका दिया है। आपको बता दें, नेपाल सरकार ने ऐलान किया है कि नेपाल के अंदर भारत के दो सौ, पांच सौ और दो हज़ार के नोट नहीं चलेंगे। हाँ, लेकिन जो दो सौ से नीचे के नोट है वो नेपाल में चल सकते हैं। इस ऐलान के बाद बहुत सारे लोगों को परेशानी होने वाली है। और दोस्तों आज की अगली खबर के सबसे असुरक्षित पासवर्ड में कहीं आपका पासवर्ड तो नहीं है। जी हाँ दोस्तों, भारत में एक पासवर्ड की लिस्ट जारी की गई है और बताया गया है कि अगर आपका पासवर्ड इस तरह का है तो वो हैक हो सकता है। जी हाँ, जो पासवर्ड हैक हो सकते हैं वो सभी आपके सामने है। आप इन पासवर्ड को देख लें और भूल कर भी इन पासवर्ड को अपने किसी भी बैंक अकाउंट में या अपने फेसबुक पर अपने जीमेल वगैरह पे ना रखें, वरना वो अकाउंट आपका हैक हो सकता है। दोस्तों अगली खबर बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो तो देख रहे हैं पर वीडियो को देखने के बाद लाइक जरूर कर दें और अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक करना, आपका शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल है। और दोस्तों आज की अगली खबर के सब्जियां हुई सस्ती, खाने पीने की चीजों के भी घटे दाम, तीन महीने में सबसे कम हुई महंगाई। जी हाँ, महंगाई को लेकर एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है। रिपोर्ट में बताया गया है कि जो सब्जियां हैं वो सस्ती हो गई हैं और भी जो खाने पीने की चीजें हैं उन पर भी दाम घटा दिए गए हैं। बीते तीन महीने के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि अभी सामान सबसे सस्ता मिल रहा है, तो आम जनता के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। और दोस्तों आज की अगली खबर के एयरटेल और वोडाफोन को मिली बड़ी राहत, अब होगा JIO से जोरदार मुकाबला। जी हां, एयरटेल को, वोडाफोन को और आइडिया को भारत के टेलीकॉम डिपार्टमेंट से बड़ी राहत मिली है। आपको बता दें, हाल ही में ये नियम जारी किया गया था सभी टेलीकॉम कंपनियों के लिए कि अगर कोई भी कंपनी कोई भी ऑफर लॉन्च करती है और जो उस ऑफर की छुपी हुई बातें हैं उसे भी बिल्कुल सही से ग्राहक के सामने रखना होगा। अब ये नियम लागू होने से एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन का सबसे ज्यादा घाटा हो रहा था, क्योंकि एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन के अक्सर जो प्लान होते हैं उनमें कुछ छुपी हुई बातें होती हैं जो कि सामने में नहीं लिखी जाती जहां पे ऑफर लिखा होता है। तो पहले जो नियम लागू किया गया था उसके तहत सभी टेलीकॉम कंपनियों को अपना ऑफर खोल के दिखाना था, लेकिन अब फिर से उस नियम को रद्द कर दिया गया है। और दोस्तों आज की अगली खबर के शुरू हो गई है गूगल की दुकान, फ्री में बेच सकेंगे सामान और खरीद भी सकेंगे सामान। जी हाँ, अब जल्दी आप गूगल पर सामान खरीद और बेच सकेंगे। दिग्गज टेक कंपनी गूगल ने बीते गुरुवार तेरह दिसंबर को भारतीय ग्राहकों को लुभाने के लिए देश में गूगल शॉपिंग लॉन्च कर दिया है। इसके तहत ग्राहक बेहद आसानी से ऑनलाइन ऑफर देख पाएंगे और यहाँ पर कंपेयर करने के लिए एक ही सामान के बहुत सारे प्राइस होंगे। इससे जो सामान खरीदने वाले ग्राहक है उनको बहुत फायदा होगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के वाहन चलाने वालों के लिए सरकार ने जारी किया नया फरमान, आप भी जान ले इन नियमों को वरना आप फिर पछताएंगे। जी हाँ, अगर आप भी ड्राइविंग करते हैं तो इस खबर को ध्यान से सुन लीजिए। सरकार के नए नियम के अनुसार अगर आप गाड़ी चलाते वक्त फोन करते हुए पाए जाते हैं तो आपको पूरे एक हजार रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। साथ ही आपको बता दें, जिन ट्रैफिक नियमों को तोड़ने के लिए सिर्फ आपको सौ रुपए देने पड़ते थे उसे बढ़ाकर पांच सौ रुपए कर दिया गया है। और दोस्तों आज की अगली खबर के चाइल्ड पोर्नोग्राफी रोकने और रेप की तस्वीरों को वेबसाइटों से हटाने के लिए जारी होंगे नए दिशा निर्देश। जी हाँ, गृह मंत्रालय नया दिशा निर्देश जारी करने वाली है, जिसके तहत किसी भी वेबसाइट पर, किसी भी एप्लीकेशन पर कोई भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी की वीडियो है यानी कि अडल्ट वीडियो, और साथ ही में जो भी रेप वगैरह होते हैं और कुछ दरिंदे लोग जो उसका वीडियो और फोटो बनाकर वेबसाइट पर नेट पर चढ़ा देते हैं, उसे भी सरकार हटवाएगी। और दोस्तों आज की अगली खबर, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के दूसरे मैच का पहला दिन खत्म, ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट गिराकर बनाए दो सौ सतहत्तर रन। जी हां, भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच पर्थ में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच का पहला दिन खत्म हो गया। पहले दिन के खत्म होने तक ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट गंवाकर दो सौ सतहत्तर रन बनाए हैं। विराट कोहली ने टेस्ट जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया था। और दोस्तों आज की अगली खबर के पोस्ट ऑफिस के नए पोर्टल से अब खरीद बेच सकेंगे सामान। जी हां, इंडिया का डाकघर यानी कि इंडिया पोस्ट भी अब ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत करने जा रहा है। यानी जिस तरीके से अमेज़न है, फ्लिपकार्ट है और इसी तरह की जो वेबसाइट है, भारतीय डाक ने भी इस तरह की वेबसाइट को लॉन्च कर दिया है। अब आप वहां से भी सामान खरीद सकेंगे और बेच सकेंगे। दोस्तों आइए आज की अगली खबर में आपको एक अलर्ट फिर से याद दिला देते हैं। दोस्तों आपको बता दें, इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह से अगर आपके पास ऐसा ए टी एम कार्ड है जिसमें के चिप नहीं है, जिस तरह की चिप Sim पर होती है, तो आपका वो ए टी एम कार्ड बंद कर दिया जाएगा। हमें पता है, हमने ये खबर आपको पहले भी बता रखी है, लेकिन हमने आपको फिर से अलर्ट के तौर पे आपको ध्यान दिला दिया है कि अगर आपके पास इस तरह का ए टी एम है तो उसे जल्द से जल्द बदलवा लें, वरना आप इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह के बाद पैसे नहीं निकाल पाएंगे। और दोस्तों आज की अगली खबर के YouTube पर इस वीडियो को एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने किया नापसंद, और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये वीडियो खुद YouTube का है। जी हाँ, हर साल YouTube की तरफ से एक शो किया जाता है जिसको YouTube रिविंड का नाम दिया जाता है। अभी हाल ही में यह शो हुआ था। आपको बता दें इस वीडियो को ग्यारह पॉइंट दो मिलियन लोगों ने नापसंद किया है और सिर्फ दो पॉइंट एक मिलियन लोगों ने पसंद किया है। हम इस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चाहें तो खुद भी जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों आज की अगली खबर के विराट कोहली बने सुपरमैन, हवा में उड़कर लिया बेहतरीन कैच, वीडियो हो रहा है वायरल। जी हां, अभी पिछले ही दिन जो भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैच हुआ है उसमें विराट कोहली ने एक बड़ा ही शानदार कैच पकड़ा है। सोशल मीडिया पर विराट कोहली को इस काम के लिए सुपरमैन भी बताया जा रहा है। हो सकेगा तो हम इस वीडियो का लिंक भी आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, अगर आपने नहीं देखा है तो आप भी देख सकेंगे। और दोस्तों आज की अगली खबर के सावधान, खांसी और बुखार में खाई जाने वाली सत्ताईस दवाइयों के सैंपल हो गए हैं फेल। जी हाँ, मार्केट से जो आप खांसी और बुखार की दवाइयां लाते हैं, अभी हाल ही में उनका टेस्ट लिया गया है। टेस्ट में सत्ताईस दवाएं फेल हो गई हैं। औषधि केंद्र संगठन ने इसका खुलासा किया है। दवाइयों के टेस्ट में फेल होने से साबित होता है कि अगर आप इन दवाइयों का सेवन करते हैं तो इससे आपको नुकसान भी हो सकता है। तो इसीलिए आगे से आप जब भी बुखार या खांसी की दवाई खरीदें तो ये चेक कर लें कि वो किसी ऑथेंटिक कंपनी की दवाई है या नहीं। और दोस्तों आज की अगली खबर के देश भर के मंदिरों को लेकर मोदी सरकार का चौंकाने वाला खुलासा, आप भी रह जाएंगे दंग। जी हां, देश भर के मंदिरों ने बीते दो साल में केंद्र सरकार को मालामाल कर दिया है। ये बात खुद केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय संसद में बताई गई है। आपको बता दें पिछले दो साल में सरकार को मंदिरों की तरफ से दस हजार आठ सौ बहत्तर किलोग्राम सोना दिया गया है। और हम आपको बता दें एक किलो सोने की कीमत अभी करीबन इकतीस लाख रुपए है। और दोस्तों आज की अगली खबर के दोपहिया और चौपहिया वाहनों का पंजीकरण हुआ महंगा, अब चुकाने होंगे ज्यादा पैसे। जी हां, दोपहिया और चौपहिया वाहनों का पंजीकरण महंगा हो गया है। बीते शुक्रवार को इस पर बड़ा फैसला लिया गया है। नए नियम के मुताबिक सभी वाहनों के पंजीकरण पर दो प्रतिशत का इजाफा किया गया है। यानी अगर पहले किसी गाड़ी को पंजीकरण करवाने में दस हजार रूपए लगते थे तो अब आपको उसके बारह हजार रूपए देने पड़ेंगे। आपको बता दें फिलहाल ये नियम उत्तराखंड में लागू किए गए हैं। हो सकता है कि ये आने वाले वक्त में देश के अन्य शहरों में भी लागू कर दिया जाए। और दोस्तों आज की अगली खबर के कोहरे के कारण ये बीस ट्रेनें रद्द, रिजर्वेशन का पैसा वापस पाने के लिए पढ़ लें ये खबर। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं अभी हाल ही में हमने आपको बताया था कि दो महीने के लिए काफी सारी ट्रेनें रद्द रहेंगी। खबरों के मुताबिक ये बताया गया है कि जो भी ट्रेनें रद्द हो गई हैं उसके रिजर्वेशन का पैसा आपको पूरा मिलेगा और प्लस में पैसा लेने के तीन तरीके बताए गए हैं। पहला तरीका तो यही है कि अगर आपने विंडो से टिकट ली है तो आप रिफंड वाला फॉर्म भरकर अपना पूरा रिजर्वेशन का पैसा वापस ले सकते हैं। और अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुक की है तो आप टिकट को कैंसिल कर सकते हैं, बिना एक भी रुपए कटे पूरा पैसा आपके अकाउंट में वापस आएगा। और तीसरा ये ऑप्शन दिया गया है कि आप उसी टिकट के बदले कोई दूसरी ट्रेन में टिकट लेना चाहते हैं तो ये भी संभव हो सकता है। जिन गाड़ियों को रद्द किया गया है उन्हें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और दोस्तों आज की अगली खबर कि अगर इस एयरलाइन फ्लाइट में टिकट करेंगे बुक तो होटल बुकिंग पर मिलेगा पूरे साठ परसेंट का डिस्काउंट। जी हां, भारत की एयरलाइन कंपनी इंडिगो ने एक खास ऑफर दिया है। अगर आप इंडिगो एयरलाइन से सफर करते हैं तो आपके ओयो के होटलों पर पूरे साठ परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के आठवीं पास के लिए पुलिस में बम्पर भर्तियां, बिना किसी लिखित परीक्षा के होगा चयन। जी हां, कोलकाता पुलिस ने पूरे छह सौ तेरह पदों के लिए भर्ती निकाली है। आवेदन करने की अंतिम तिथि बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह है। आप इस वाली वेबसाइट पर जाकर अधिक जानकारी और ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो कि अभी आपके सामने है। और दोस्तों आज की अगली खबर अगले सप्ताह PM Modi देने जा रहे हैं भारतवासियों को खास तोहफा। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने अपने बीते दिनों में जो भी काम शुरू करवाए थे उनमें से बहुत सारे काम कंप्लीट हो गए हैं और अब PM Modi पच्चीस दिसंबर को उनका उद्घाटन करेंगे। आपको बता दें ब्रह्मपुत्र नदी के पास देश का सबसे लंबा रेल सड़क पुल बना है, प्रधानमंत्री इसका उद्घाटन करेंगे। और साथ ही PM Modi पच्चीस दिसंबर को नोएडा और ग्रेटर नोएडा मेट्रो स्टेशन का भी उद्घाटन करेंगे। और दोस्तों आज की अगली खबर के B S N L इन दस राज्यों में शुरू करेगा four G service, SIM upgrade कराने पर मिलेगा दो जी बी फ्री डाटा। जी हां, देश की सरकारी टेलीकॉम बी एस एन एल company अब देश में फोर जी की सेवा शुरू करने वाली है। आपको बता दें बी एस एन एल ने पहले ही से टेस्ट के तौर पर कुछ राज्यों में फोर जी की सेवा लॉन्च कर दी थी, लेकिन आने वाले दिनों में बी एस एन एल और भी दस राज्यों में अपनी फोर जी सेवा शुरू करेगा। जहां जहां फोर जी की सेवा शुरू होने वाली है उन राज्यों के नाम आपके सामने है, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। और दोस्तों आज की अगली खबर के सत्ताईस हजार पेट्रोल पंप बांटेगी सरकार, आप भी कर सकते हैं आवेदन। जी हाँ, पेट्रोल पंप बहुत ही फायदेमंद व्यवसाय होता है। अभी हाल ही में देश भर में सत्ताईस हजार नए पेट्रोल पंप खुलने वाले हैं। पेट्रोल पंप खोलने के लिए कोई भी आवेदन कर सकता है। आवेदन करने के लिए आपको इस वाली वेबसाइट पर जाना पड़ेगा जो कि अभी आपकी स्क्रीन के सामने है। ये petrol pump Indian Oil Corporation के जरिए खोले जाएंगे। और दोस्तों आज की अगली खबर के व्हाट्सएप इन नए फीचर के साथ दो हज़ार उन्नीस का करेगा स्वागत। जानिए आपको क्या क्या मिलेगा। जी हाँ, व्हाट्सएप के बहुत सारे फीचर बीटा वर्जन में हैं जो कि दो हज़ार उन्नीस में सभी के लिए उपलब्ध करवा दिया जाएगा और इससे जो भी व्हाट्सएप चलाने वाले हैं उनको काफी अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। आपको बता दें दो हज़ार उन्नीस में आपको वॉइस मैसेज पर एक नया अपडेट मिलेगा, प्लस में आपको क्यू आर कोड पर भी एक नया अपडेट मिलेगा, साथ ही आपको ग्रुप कॉल शॉर्टकट का एक नया अपडेट मिलेगा। ये सभी अपडेट फिलहाल व्हाट्सएप के बीटा वर्जन में चल रहे हैं, लेकिन इन्हें फाइनली दो हज़ार उन्नीस में सभी के लिए लॉन्च कर दिया जाएगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के गोवा में क्रिसमस और नए साल की तैयारियां हैं शुरू, बुकिंग के लिए अभी भी है मौका। जी हाँ, गोवा में क्रिसमस और नए साल की तैयारियां जोरों पर हैं। गोवा क्रिसमस और नए साल के सेलिब्रेशन के लिए जाना जाता है। इस दौरान यहाँ पर होटलों की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में अगर आप भी होटल यहाँ पर बुक करना चाहते हैं तो जल्दी से कर लें, वरना आपको हो सकता है कि होटल ना मिले। और दोस्तों आज की अगली खबर के यहाँ नीलाम हो रहे हैं चार सौ प्लाट, इक्कीस दिसंबर तक लगा सकते हैं बोली। राजधानी दिल्ली से सटे नोएडा में चार सौ बयालीस प्लॉटों की बिक्री के लिए ऑनलाइन बोली प्रक्रिया तेरह दिसंबर को शुरू हो गई है, जो कि इक्कीस दिसंबर दो हज़ार अठारह तक चलेगी। अगर आप सस्ते में अच्छा प्लाट लेना चाहते हैं तो आप इस वाली वेबसाइट पर जा सकते हैं जो कि अभी आपके सामने है। और दोस्तों आज की अगली खबर के शादी होते ही मुश्किल में फंसे कपिल शर्मा की दुल्हन गिन्नी चतरथ के माँ बाप। जी हाँ, शादी के साथ ही कॉमेडियन कपिल शर्मा के ससुराल वालों के लिए मुश्किल भरी खबर आ गई है। दरअसल जालंधर नगर निगम कपिल शर्मा की पत्नी गिन्नी चतरथ के घर वालों पर एक्शन लेने की तैयारी में है। कपिल शर्मा के ससुराल वालों ने शादी के समारोह के लिए जो सड़क पर टेंट गाड़े थे उससे सरकारी संपत्ति को नुकसान हुआ है। इसी के तहत नगर निगम कपिल शर्मा के ससुराल वालों पर एक्शन लेने वाला है। और दोस्तों आज की अगली खबर के चीनी मोबाइल कंपनी वीवो भारत में चार हजार करोड़ रुपए करेगी निवेश, पांच हजार लोगों को मिलेगा रोजगार। जी हाँ, चाइना की जो एक फोन स्मार्टफोन निर्माता कंपनी है जिसे आप बखूबी जानते होंगे जिसका नाम वीवो है। पहले इस बात की सिर्फ चर्चाएं चल रही थी, लेकिन बीते गुरुवार को वीवो कंपनी ने खुद इसकी जानकारी दी है और बताया है कि वीवो कंपनी इंडिया में चार हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगी और पांच हजार लोगों को रोजगार भी देगी। तो दोस्तों आइए अब आपको फटाफट से पेट्रोल डीजल का ताजा भाव बता देते हैं और साथ ही में सोने चांदी का ताजा भाव भी। लेकिन उससे पहले आपके लिए एक छोटा सा सर्वे, अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे तो इससे आपका माइंड भी तेज होगा। दोस्तों आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना है कि भारत का ऐसा कौन सा शहर है जिसे सपनों की नगरी कहा जाता है। तो फटाफट से इसका जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख डालिए। दोस्तों बात करें पेट्रोल डीजल के ताजा भाव की, तो बीते दिन पेट्रोल के दामों में कोई भी कमी बेसी नहीं आई है। अभी राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत सत्तर रुपए उनतीस पैसे चल रही है। वहीं बात करें डीजल की, तो बीते दिन डीजल पर नौ पैसे की कटौती की गई है। नौ पैसे की कटौती करने के बाद अभी राजधानी दिल्ली में एक लीटर डीजल की कीमत चौसठ रुपए संतावन पैसे है। बाकी आप इंडिया के सभी शहरों के पेट्रोल डीजल का ताजा भाव इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक द्वारा देख सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में।
दोस्तों बात करें सोने चांदी के ताजा भाव की, तो बीते दिन दिल्ली के सर्राफा बाजार में सोने के दाम में कोई भी कमी बेसी नहीं आई है। दिल्ली के सर्राफा बाजार में अभी दस ग्राम सोने की कीमत बत्तीस हजार दो सौ बीस रुपए है। वहीं बात करें चांदी की, तो चांदी पर दो सौ रुपए घटाए गए हैं। चांदी दो सौ रुपए सस्ता होकर दिल्ली के सर्राफा बाजार में अभी एक किलो चांदी की कीमत अड़तीस हजार छह सौ रुपए है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और रोजाना की ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल का आइकन भी जरूर दबाएं। Thanks for watching.